Hello my dear students, welcome to my channel Study Box Tuitions. आज का टॉपिक है Poster Writing. तो सबसे पहले पोस्टर होता क्या है, यानी what is a poster, यानी पोस्टर के बारे में सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि पोस्टर किस तरीके से होता है। तो पढ़ेंगे, a poster is a picture और a printed paper which contains information and ideas to attract, inflect and raise awareness in the mind of readers. यानी पोस्टर एक ऐसा मतलब अवेयरनेस का थिंग्स है, मतलब कहने का मतलब ये है कि उसमें पिक्चर्स और प्रिंटेड पेपर्स की तरह से हो, मतलब दीवार पे मतलब चिपकाया जाने वाला, यानी ऐसा एडवर्टाइजमेंट, यानी आप एडवर्टाइजमेंट भी बोल सकते हो पोस्टर को, यानी क्या है उसमें पिक्चर्स होती है और कुछ महत्वपूर्ण जानकारी भी होती है जो मतलब जो व्यक्ति पढ़ते हैं उस पोस्टर को या देखते हैं वो उससे क्या होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं और उस पोस्टर के जरिए उस व्यक्ति में अवेयरनेस लाने का प्रयास किया जाता है। तो आपने बहुत बार देखा होगा मेरे हिसाब से, यानी आप सेव ट्रीज का पोस्टर देखते हो और आप ये भी देखते हो कि ब्लड डोनेशन के बारे में भी देखते हो, आप रेन वाटर हार्वेस्टिंग के बारे में भी देखते हो, यानी ये पोस्टर है जो व्यक्ति को क्या है अवेयरनेस कराते हैं। मतलब तो हमारे जो सिलेबस है उसमें भी क्या है Poster Writing है, यानी पोस्टर को किस प्रकार करना चाहिए। तो मेनली अगर पोस्टर के टाइप देखें तो पोस्टर के दो टाइप होते हैं, यानी आपने तो नहीं पढ़ा होगा शायद, लेकिन पोस्टर के दो टाइप होते हैं। जो पहला जो टाइप है, यानी पहला जो टाइप है वो है इवेंट पोस्टर, और सेकंड जो टाइप है इसका वो है नॉन इवेंट पोस्टर। अब ये इवेंट पोस्टर और नॉन इवेंट पोस्टर क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। इवेंट पोस्टर मतलब नाम से ही पता चल रहा है ना, इवेंट यानी कोई संस्था क्या कराती है, मतलब ऑर्गेनाइज कराती है कोई इवेंट, जैसे ब्लड डोनेशन कैंप करा दिया, आई डोनेशन कैंप करा दिया, तो वो होता है इवेंट। और नॉन इवेंट है ना, ये मतलब ये सोशली होता है। सोशली मतलब जैसे आपको, आप चल रहे हो, मतलब कहीं आप रास्ते से जा रहे हो, वहां पर आपने दीवार पे देखा तो आपको क्या है, जस्ट आपको एक पिक्चर्स मिली, उसमें कुछ मतलब, मतलब एक पोस्टर लाइक सा मिला आपको, उसमें क्या है बहुत सारी इंफॉर्मेशन लिखी हुई है और चित्र भी दिखाए गए हैं, यानी वो अवेयरनेस के लिए, वो सोशली अवेयरनेस यानी सार्वजनिक अवेयरनेस के लिए होता है। तो उसमें क्या है नॉन इवेंट शामिल होता है, उसमें कोई ऑर्गेनाइज नहीं कराता, वो कोई मतलब कहने का मतलब वैसे ऑर्गेनाइज नहीं, ऑर्गेनाइज तो होता है कोई तो कोई संस्था उसको क्या करती है पब्लिश कराती है, लेकिन उसका ये नहीं है कि वो कहीं स्कूल में हो रहा है कॉलेज में हो रहा है। तो अगर देखें तो यानी इनके दोनों के क्या लिखने के तरीके होते हैं, यानी नॉन इवेंट के भी होते हैं, इवेंट के भी होते हैं। यानी मेनली इसमें बहुत सारे सिमिलर आपको वर्ड मिलेंगे, जैसे कि हेडलाइंस यानी शीर्षक, यानी वो इवेंट का भी होता है, वो नॉन इवेंट का भी होता है। इसके बाद में विजुअल इन इनपुट, तो मैंने बताया आपको चित्रकारी की जाती है उसमें, यानी और ज्यादा क्या है रीडर्स क्या हो अट्रैक्ट हो, तो इसमें भी क्या होती है विजुअल इनपुट होता है। स्टेटमेंट, दोनों में क्या सेम होती है स्टेटमेंट। अब स्टेटमेंट क्या है, स्टेटमेंट मतलब, स्टेटमेंट मतलब होता है कथन, कोई कथन यानी घोषणा के द्वारा बताना। और इसके बाद में इवेंट में याद रखना, क्योंकि वहां पर व्यक्तियों को बुलाया जाता है, यानी इवेंट पोस्टर में व्यक्तियों को बुलाया जाता है, तो डेट और वेन्यू क्या है देनी होती है वहां पर। तो ये इसमें कंफर्म आएगा, लेकिन इसमें नहीं आएगा। इसकी जगह इसमें क्या आएगा, रीजन लिस्ट, यानी रीजन मतलब बताना पड़ेगा, यानी आप सोशली अवेयरनेस कर रहे हो तो आपको बताना पड़ेगा, यानी इन चीजों से बैड इम्पैक्ट पड़ रहा है, मतलब पड़ रहा है हमारे इन्वायरमेंट पे, या फिर जो भी मतलब जो टीनेज में जो स्टूडेंट्स है तो उससे रिलेटेड क्या है आपको बताना पड़ेगा कि हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बाद में इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, यानी कोई महत्वपूर्ण जानकारी या सूचना, और इसमें क्या है बैड तो हो ही गया इम्पैक्ट, तो इसके निर्देश देंगे, मतलब इंस्ट्रक्शंस देंगे कि आप इस तरीके से क्या है सुधार कर सकते हो। और एंडिंग जो स्लोगन, मतलब स्लोगन देना आपको, वो दोनों में सेम रहेगा आपका, यानी दोनों में बताना पड़ेगा आपको, यानी एक मतलब एक स्लोगन, यानी जैसे आप हिंदी में शायरी होती है ना, तो यहाँ पर क्या एक क्वार्ट्स होगा, तो वो आपको क्या बताना पड़ेगा। और अंत में नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन दोनों में सेम रहने वाला है, यानी इस पोस्टर को क्या इश्यू कौन करा रहा है, मतलब कौन सी संस्था इसको इशूड करा रही है, तो ये क्या है अंत में देना होगा। और दोनों को हम क्या है डिफरेंटली पढ़ने वाले हैं, इवेंट पोस्टर का भी करेंगे हम पूरा और नॉन इवेंट का भी करे, करेंगे। तो चलो चलते हैं इवेंट पोस्टर की तरफ। तो Poster Writing में इवेंट पोस्टर और नॉन इवेंट पोस्टर के प्रारूप को देखते हुए हम आ चुके हैं, यानी दोनों के कंबाइंड आपको फॉर्मेट में प्रोवाइड कराने वाला हूँ। ऐसा नहीं कि दोनों के अलग अलग बताऊंगा, अगर अलग अलग बताऊंगा तो आपको ऐसा लगेगा कि मतलब दोनों ही अलग अलग है, लेकिन दोनों में काफी सिमिलरिटी है, तो इसलिए मैं दोनों को कंबाइन करा रहा हूँ। तो ध्यान से देखो, नंबर नहीं कटेंगे आपके, और आप एग्जाम में कॉन्फिडेंस के साथ क्या है करके आओगे Poster Writing. तो सबसे पहले आपको क्या करना है, बॉक्स बनाना है, यानी बॉक्स तो नेसेसिटी है, जैसे आप नोटिस का बनाते हो, एडवर्टाइजमेंट का बनाते हो, उसी प्रकार से आपको क्या है बॉक्स बनाना है इसमें। और इसके बाद में सबसे पहले क्या करना है आपको, जो मैंने आपको सात बातें बताई थी, यानी मैंने आपको जो सात बातें बताई थी उन्हीं के ऊपर क्या करना है, हमें फोकस करना है। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या है, हेडलाइंस लिखनी है। मतलब हेडलाइंस यानी यानी आप शीर्षक लिखना है आपको। अब सीधी सी बात है, पोस्टर लिख रहे हो तो बताना पड़ेगा ना, पोस्टर यानी किसके ऊपर लिख रहे हो। तो उस हेडलाइंस की ऑल वर्ड्स आर कैपिटल, यानी सभी जो शब्द है वो बड़े होने चाहिए। ऐसा नहीं कि मतलब फर्स्ट कर दिया, सारे बड़े होने चाहिए। अब एक लाइन और देखो आप, यानी जो सेकंड मैंने यहाँ पर स्टार लगा के बनाई है उसमें मैंने लिखा है other words first letter capital, यानी जो अन्य जो वर्ड्स हैं उनके आप पहले लेटर को क्या कर सकते हो, बड़ा कर सकते हो, छोटा तो कर सकते हो, कोई बात नहीं, अगर बाय the way अगर गलती से हो गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन मोस्टली क्या है, अगर आपको अच्छा मतलब पोस्टर को दिखाना है तो आपको क्या है, फर्स्ट लेटर को क्या है, बड़ा करना पड़ेगा। तो पहली बात ये कंप्लीट हुई। दूसरी बात है विजुअल इनपुट, यानी आपको क्या चित्रकारी करनी पड़ेगी आपको, यानी किसके ऊपर आप जिसके ऊपर पोस्टर लिख रहे हो उसके लिए आपको चित्रकारी करनी पड़ेगी। और इसके बाद में स्टेटमेंट, तो मैंने बताया स्टेटमेंट क्या एक कथन होता है या फिर घोषणा के द्वारा, तो वो आपको क्या देना पड़ेगा। और इसके बाद में क्या है, डेट और वेन्यू, यानी वो कहाँ और कब होने वाला है। और इसके बाद में इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, यानी उस यानी जो आपका मतलब कार्यक्रम करवाया जा रहा है, यानी पोस्टर के द्वारा आप वहाँ उनको बुला रहे हैं, तो उसके बारे में आपको थोड़ी बहुत क्या है इंफॉर्मेशन में बतानी पड़ेगी। इसके बाद में क्या आप अच्छा सा सुंदर सा क्वोट्स यानी स्लोगन डाल देना है। अंतिम में क्या करना आपको, इश्यू बाय, मतलब ये किसने जारी किया है, तो नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, स्कूल कर रहा है, कॉलेज कर रहा है या कोई और कर रहा है, तो उसका डाल देना भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। <clears throat> अब देखो आगे क्या है, आपको यहाँ तक भी नहीं रुकना है, आपको करना क्या है, एक तरफ ये थोड़ा बहुत अट्रैक्टिव बॉक्स बनाना है, यानी बोल्ड लाइन के साथ, उसमें क्या है अट्रैक्टिव कोई डायग्राम बना, बना देना है, छोटा मोटा चल जाएगा काम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर दूसरी तरफ यहाँ पर क्या है, जैसे इस तरफ बनाया था वैसे इस तरफ बना देना आप, उसमें क्या करना आपको अट्रैक्टिव लाइन लिख देनी, कोई एक दो लाइन लिख देना आपको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जो एग्जामिनर को क्या अच्छी लगे पढ़ के फटाक से नंबर दे दिया आपको। अब ये तो था इवेंट का, मतलब ये तो था इवेंट पोस्टर। अब नॉन इवेंट की बात करेंगे। अब नॉन इवेंट में क्या आपकी डेट नहीं आएगी, ये कंफर्म आपकी, यानी डेट तो आने वाली है ही नहीं। अब इसके बाद में क्या स्टेटमेंट है वो आती है, ठीक है, लेकिन ये भी नहीं आएगा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। अब कौन सा कौन सा आएगा मैं बताता हूं आपको, दो कौन सा आएगा। मैंने आपको लिखाया था एक रीजन लिस्ट, यानी कारण पूछ रहे हैं किसके ऊपर था, बैड, यानी बैड इफेक्ट के ऊपर था या इंपैक्ट के ऊपर था, ये था, वो आने वाली है यहाँ पर। अब क्या है, अब देखो रीजन तो है, लेकिन अब इसके बारे में इंस्ट्रक्शंस क्या है, यानी यानी ये सब कुछ जो गलत हो रहा है, मतलब यानी आप पानी का बचाव नहीं कर रहे, यानी पानी के ऊपर सेव वाटर भी लिख रहे हैं, यानी पानी का बचाव नहीं कर रहे आप, तो आप बताओगे, इंस्ट्रक्शन दोगे कि इस प्रकार से कर सकते हो। अगर आप क्या कर रहे हो, अगर एक जैसे आप मतलब जैसे पानी के तरीके से आप सेव ट्रीज के बारे में बोल दो, यानी आप पेड़ों को नहीं बचा पा रहे हो तो हमारा पर्यावरण खराब हो जाएगा, यानी इंस्ट्रक्शन दोगे आप, तो ये दोनों आपके इसमें ऐड हो जाते हैं और बाकी सारा सेम रहता है, कुछ चेंज नहीं करना है, सारी चीजें सेम रहती है, इश्यूड बाय सेम रहता है, नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन सेम रहता है, सारा फिक्स मैटर रहता है। सबसे बड़ी बात बॉक्स बनाना है, अगर बॉक्स नहीं बना के आओगे अंदर कुछ भी लिख देना, नंबर नहीं मिलने वाले हैं, क्योंकि बॉक्स का ही एक नंबर है। और सबसे बड़ी बात एक और, साधारण शब्दों का उपयोग करना है, ऐसा नहीं कि ग्रामर के ऊपर चले गए, ऐसा नहीं करना है, तो आराम से कर सकते हो आप। यानी मैंने दोनों आपको बता दिए कौन कौन सा, एक तो मैंने बताया आपको इवेंट का बता दिया सीधा, और सेकंड आपका मैंने बता दिया आपको नॉन इवेंट का बता दिया। यानी हमारे ये दो पोस्टर जो हमारे एग्जाम में आते हैं, और आपके अब एग्जाम भी है CBSE बोर्ड के और RBSE बोर्ड के। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो बच्चे देखेंगे और उनको अच्छी लगेगी और वो एग्जाम में अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ में मतलब एग्जाम करके आएंगे, अपना पेपर कंप्लीट करेंगे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।